नमस्कार, rajesh sir classes में आपका स्वागत है। इस वीडियो में HIV और AIDS का Full Form, HIV और AIDS क्या होते हैं, AIDS के लक्षण, AIDS कैसे फैलता है और AIDS से कैसे बचाव करें, इस बारे में चर्चा होगी। तो देखिए HIV और AIDS. HIV का full form human immunodeficiency virus, मानव प्रतिरक्षी न्यूनता विषाणु। ये हुआ HIV ka full form in English और हिंदी में AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, ये इंग्लिश हुआ। हिंदी में होगा उपार्जित प्रतिरक्षी न्यूनता सह लक्षण। अब देखिए HIV, HIV एक प्रकार का वायरस विषाणु होता है। यदि यह किसी व्यक्ति के शरीर में प्रवेश कर जाता है तो यह शरीर के इम्यून सिस्टम यानी प्रतिरक्षा तंत्र को कमज़ोर करने लगता है। यदि HIV एक प्रकार का वायरस होता है, यदि यह किसी मनुष्य शरीर, मनुष्य के शरीर में इंटर कर जाता है तो उसका जो इम्यूनो सिस्टम है उसको कमज़ोर करना शुरू कर देता है, अर्थात शरीर के रोग प्रतिरोधक क्षमता को घटाने लगता है। सात से दस वर्षों में व्यक्ति की स्थिति यह हो जाती है कि वह सामान्य रोगों जो जीवाणुओं तथा विषाणुओं आदि से होते हैं, जैसे क्षय रोग, टीबी, सर्दी जुकाम, निमोनिया आदि से पीड़ित होने पर दवाइयों से ठीक नहीं हो पाता। यानी HIV, HIV रोग नहीं है, ये वायरस है। यदि किसी व्यक्ति के शरीर में यह प्रवेश कर गया तो सात से दस वर्षों में व्यक्ति की स्थिति यह हो जाती है कि उसे सामान्य रोग भी हो जाएगा तो जल्दी दवा से ठीक नहीं होता। जैसे इसे टीबी हो गया, सर्दी जुकाम हो गया, निमोनिया हो गया, यदि इन सब रोगों से वो पीड़ित हो जाता है तो दवा काम नहीं करती है। इस स्थिति को हम कह सकते हैं कि व्यक्ति को AIDS हो गया। जब यह स्थिति हो जाए तो कहा जा सकता है कि व्यक्ति को क्या हो गया, AIDS हो गया। यानी AIDS का ये अर्थ हुआ। AIDS कोई रोग नहीं है, लेकिन ये रोगों का एक प्रकार से भंडार है।
दो या तीन साल में व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। जब ये सब एड्स फैल जाता है तो दो से तीन साल में व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। एड्स रोग के लिए अभी तक किसी दवा अथवा वैक्सीन की खोज नहीं हुई। एड्स से बचाव के लिए अभी तक किसी दवा अथवा वैक्सीन की खोज नहीं हुई है, किंतु एंट्री किंतु एंटी रेट्रोवायरस थेरेपी द्वारा HIV वायरस को बढ़ने की गति को कम किया जाता है। एंटी रेट्रो वायरल किंतु एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी द्वारा HIV वायरस को बढ़ को बढ़ाने की बढ़ने की गति को कम किया जाता है तथा व्यक्ति के जीवन काल को बढ़ाया जाता है। इससे हम व्यक्ति के जीवन काल को बढ़ा सकते हैं, किंतु उसके लिए क्या होना चाहिए? एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी होना चाहिए। इससे जो वायरस के HIV के वायरस होते हैं वो शरीर में कम फैलते हैं। अब देखते हैं AIDS के लक्षण क्या होते हैं। AIDS के लक्षण। HIV किसी व्यक्ति के शरीर में कब प्रवेश कर चुका होता है यह जानना बहुत कठिन होता है। यानी HIV वायरस जो होता है मनुष्य के शरीर में कब का प्रवेश हो चुका है यह जानना बहुत कठिन होता है, क्योंकि HIV संकित संक्रमित किसी व्यक्ति के शरीर में AIDS के लक्षण सात से दस वर्षों बाद ही दिखाई देते हैं। यानी HIV आपके शरीर में प्रवेश कर गया है, इसके लिए सात से दस वर्ष में ही पता चलता है। परंतु चिकित्सकों की राय के अनुसार ये लक्षण दिखाई देने पर HIV का परीक्षण जरूर कराना चाहिए। लेकिन चिकित्सकों को की जो राय है उनके अनुसार क्या करना चाहिए कि आप जान सकें कि हमारे शरीर में HIV वायरस प्रवेश कर चुका है। शरीर में चकत्तेदार धब्बे उभरना, यदि ये होता है तो समझिए कि HIV के वायरस आपके शरीर में हैं। शरीर से अधिक पसीना निकलना, शरीर से अधिक पसीना निकलना ये भी एक लक्षण है। जांघों की लसिका ग्रंथियों में गांठें बनना, जांघों की लसिका जो ग्रंथियां होती हैं उसमें गांठें बनना। बार बार तेज बुखार आना तथा लगातार खांसी आना, बार बार तेज बुखार आना तथा लगातार खांसी आना। शरीर में जलन तथा खुजली होना, शरीर में जलन तथा खुजली होना ये सामान्य लक्षण है। ठीक है। एड्स कैसे फैलता है? HIV संक्रमित व्यक्ति को लगी सुई का प्रयोग करने पर, यदि HIV संक्रमित कोई व्यक्ति है उसकी लगी सुई दूसरे को लगा दी जाती है, HIV वायरस उसमें भी प्रवेश कर सकते हैं। HIV संक्रमित व्यक्ति के साथ शारीरिक संबंध बनाने पर, उसके साथ शारीरिक संबंध बनाने पर। तीसरा है, HIV संक्रमित माँ से बच्चे पैदा होने पर उसे एड्स हो सकता है। यानी HIV संक्रमित माँ है तो उसके बच्चे को भी एड्स हो सकता है, यानी HIV वायरस उसके बच्चे में पहुंच जाता है। HIV संक्रमित व्यक्ति का खून बिना जांचे दूसरे को चढ़ाने पर, यदि खून का हम चेक नहीं करा रहे हैं और उसको खून दूसरे व्यक्ति को चढ़ा दिया जाता है तो HIV वायरस उसी खून के द्वारा दूसरे व्यक्ति में भी प्रवेश कर जाते हैं। नमस्कार।